तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वाइटी इस्टूडियो की एक ऐसा अपडेट की बारे में जो हर यूटूबर को लिए जानना बहुत ही जरूरी है दोस्तो आप जब भी वाइटी इस्टूडियो को खुलते हैं जो आप अगर चेंज करते हैं सेटिंग पे जाकर तो आप जिस कंट्री के हिसाब से इधर आपने आर्निंग को देख सकते हैं उसके हिसाब साब सेलेट करके उसके रूप में देख सकते हूँ तो चले मैं आपको सेलेट करके इंडिया सेलेट करके दिखा देता हूँ दोनों में से किसी भी option पर click कर सकते हैं, मैं अपना channel की profile पर click कर देता हूँ, click करने के बाद आपको setting option पर चले जाना है, जब भी अप setting option पर जाते हैं, तो आपके सामने हैं कुछ इस तरह का interface आएगा, और आपको चार options फोर कर दिया जाएगा, दोस्तों आपको चार option में से किसी भी option को छेड़ शार नहीं करना है आपको सिधा नीचे आना है और आप देख सकते हैं नीचे एक country currently where आपको क्लिक कर देना है दोस्तों आप इस option पर जब भी क्लिक करते हो तो आपका जो भी select होगा वो US dollar पर होगा आपको यहाँ इंडिया एनार पर क्लिक कर लेना होगा तो चले मैं अपना इंडिया रूपीज ढूंड लेता हूँ तो दोस्तों देख सकते हैं हमें इंडिया रूपीज मिल गया है और आपको भी इस तरीके से ढूंड के उसको set कर लेना है जब भी आप set करते हो तो set करने के बाद आपको back आजाना है और back आके आपका YT Studio उसको एक बार आपको refresh कर लेना है तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपका आँखों की सामनी जो है हमारा जो भी डॉलर था उसको इंडिया रूपीज में convert कर दिया है दोस्तों इस तरीके से आप YT Studio के इस setting की मदद से आप अपने इंडिया की कितना कमाई किया है रुपे में आप बली ही आसानी से लाइब देख सकते है तो दोस्तों मेरा वीडियो आपको कैसा लगा हमारे कमेंट्स में जरूर बताए अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिये और इसी तरह की वीडियो के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिये